जोईंट पार्लामेंटरी कमिटी एटले के संयुक्त संसदिय समिती आजकाल खुब चर्चा मां शे छापाओं मां अने टीवी हों मां थोड़ू थोड़ू आवे शे है ना विशे के जोईंट पार्लामेंटरी कमिटी नी विपक्षे मांगनी करी मुखे मदो शे राफेल डिल नो विपक्षे उँ माने शे अने युँ कहवा मागे शे के आनी अंदर खुबज मोटा पाए आर्थिक गरबडो थाई शे जेना कारणे संयुक्त संसदिय समिती नी तपास अने आ संस्थान अंदर अनेक विद्य समिती यो होई शे जेमानी एक समिती शे संयुक्त संसदी समिती पन दुरभाग्य पुर्ण रिते आपने लोग तांत्रिक देश मा रहता हो आच्छता है आपना देश नी व्यवस्थाओ विशे जानता न थी एटला माटे ज नेताओ सरकारों पक्षों खुब बोटा गोटाला हो करी अने पच्छी भीनू संकेली देवानी पद्धती करता होई शे नमस्कार हूँछू गोपाल इटालिया तमारों दोस तने बोले गुजिरातमा आजे आपने माहीती मिलव वानी जे जे पीसी विशे एटले के जॉइन्ट प संसद नी अंदर मुख्यत वे बे प्रकारनी समीतियों होई शे जेमा एक स्थाई समीती होई शे और एक स्थाई समीती होई शे अने एक स्थाई समीती ने स्थाई समीती ने स्थाई समीती ने स्थाई समीती ने एड होक कमीटी अंग्रे जिमाक के वामा आवे शे स्थाई स कारण के बारति निंडर विश्वा न तमाम देशों नी संसद नी अंदर विविद प्रकार्नि संमितियों नी जो गवाय करवा माँ आवी छे। एटला माटे देशनी संसद कोई एक ज़ प्रकार ना विशें मां उठ्णान पुर्वक अब्यास करवा मागती होई तो एना माटे विवित प्रकार नी समीतियों नी रचना करवी पड़े चे जे काम देशनी अंदर वारम वार अथवा सतनत चालतु होई आच़ानक जरूरपाडे दतापास करवानी त्यारे आस्था इसमितियों रचवामा आवती होए है आस्थाई समिति मानी Еक समिति एकले संयुक्त संसदिय समिति जैने हंग्रे जिमा जॉइंट पार्लामेंटरी कमिटी कहवा मा आवहे है यहां जे आजकाल खुब चर्चा माँ अपिता जॉइंट पार्लामेंटरी कमिटी न रचना के विदीत आइं तो नमर एक जॉइंट पार्लामेंट कमिटी बनावा मटे शंसदना बनने ग्रूहा मान थी एह लैके लोकसभा के राज्यसभा मा थी कोई पन एक गुरूह-म प्र पुरावाव मिल वहाना होई शिए तपास करवानी वह शे अननो रिपोर्ट बारत नी संसद ने स्वापवाना होई शिए। प्रतिनिधित्व जडवाई रहे तेनी पने कालजी लेवाम आवेशें लाज्यसभा अने लोग्सभाना संयक्त शांसद्वां एक समीती बने जने जॉयन्ट पर्लमेंटरी कमिटी के वा मावाई शे ने आ कमिटी ना चैर्मेन ये तले के अध्यक्ष एह हमेशा रूलिंग पाल्टी नाज होई छे जेपी सिनी रचनाशा माटे करवा मावाई शे ये पन खुब जानवा जेवुशे जेपी सिनी रचना कोई ये गतिविधि के जे गतिविधि ने अंदर आर्थिक गर्बडो थयानी संभावना होई शक होई के आधार कुरावा होई त्यारे जेपी सिनी रचना करवा में एक तले के कोभांड ज्यार थयू होई त्यारे जेपीसी नी रचना करवा मा आवे अने कोई बिल लोग सभा के राज्य सभा ने अंदल लावा मा आवे अने देश ना बहला हित मा एद बिल नी अंदर सुधारा वधारा के फिरफार करवा नी जरूरिया जनाए त्यारे जेपीसी नी रचना करवा मा आवे अने सरकार ना बिल भारत देश ना बहला समाजू पर असर करतू होई एवा कोई बिल माटे जेपीसी नी रचना करवा मा आवे शें जेपीसी एक इन्वेस्टिगेटिव मिकेनिजम अफ दी पार्लेमेंट अफ इंडिया तरीके उलखाए शें एटले के पार्लेमेंट पासे बहुँ बुद्धु काम होई शें तो कोई विशय उपर तपास करवा माटे एने जारे समिती नी जरूर पड़े त्यारे आवा प्रकार्नी समितियोंना माध्यम थी कोई विशय उपर उन्डान पुर्वक नी तपास करी शकाए एटले समिती रच्वामा आवे शे एटले बीजा अर्थमा कहिए तो भारतिय स संसद नी एक तपास करती समिती एक तले सअग्युकत संसदिय समीती हवे असथ इसे उक्त संसदिय समीती जॉइंट पारलमेंटरी कमिटी विशे आपने एकई दिते बने शे कैसे ला सभ्योवे हमाहिती मेल विह अवेनु काम शुँ होए एक जाने शुँ तो मुख्यद में लेलbert मोखिक पूरा वा एक्ठा करवा ऐनी दारों के राफियल माम ले जो जैपीसी बने तौ राफियल माम मलेनल कि त भीुपा मोखिक पूरावा एक्ठा करवा आंनुट सारी माम भली प्रte दिंद शेचा निवर्या बाक्यामफा था सचब्सुखत वीहां कि परिदवर्टा सुर्म कि लेकितल गूं कंवा लीअधि पिजनर फोवान के और çıkar घुर से ड़ियो आकर गर में 6 भी ज्लम सब्राइवा जय्ट को खाह्रतें के संस्था के पार्टी जो आ समिती समक्ष हाजर न रहे अत्वा एना आदेश न उलंगन करे तो ते व्यक्ति के संस्था है भारत नी संसद नी आदेश नो अपमान करियो तिरसकार करिया बराबर गणवामा आउशे अन त्याना विरुद्धुमा कारिय वाही पन थई शके कोई वो विवाद बने के समिती कोई व्यक्ति ने समन्स करे हाजर रहवानों और समन्स विवादित बनी जाए तो आखरी निर्णे करवानी सत्ता भारती ये लोक सबाना स्पीक करने शी एटले के धारो के राफेल मामले जेपीसी बने और जोइंट पार्लामेंटरी कमिटी तपास करवा माटे अनि लंबानी ने समन्स मोक ले अनि लंबानी एमा विवाद थाए हाजर रहवा न रहवा थी तो ए विवाद नक्के करवानों एटले के हाजर रहवू के न रहवू ए नक्के करवानी आखरी सत्ता ए भारतनी लोक सबाना स्पिकर पासे रहली छे JPC सरकार पासे पन पुरावाओ मागी शके छे ये तरपास नों विशई Joint Parliamentary Committee ने सवापवा माएवो होई एने लगता कोई पन पुरावाओ सरकार पासे मागी शके छे पन सरकार ने लागे कि देशनी सुरक्षा माटे कि देशनी आंतर्राष्टी सलामती माटे आप पुरावो कमिटी ने आपी शकायतियम नथी एवू जो सरकार ने लागे तो सरकार पुरावो आपवानी मनाई करी शके छे तो जेपीसी एक्सपर्ट नी सलाहपन लही शके है जमके राफेल मामलो जो जेपीसी माँ जाए तो राफेल एक लड़ा को विमान चे ज्ञान नहों तो जे लोको युद्ध विमान ना टेक्निकल ज्यानकार हो है कि युद्ध विमान नी अंदर शू शू टेक्निकल बाबत आवे तो जॉइंट पार्लामेंटरी कमिटी एनी पन सलाह सुचन लई शक्ये अने तपास मां इमने पन शामिल राखी शक्ये ज़्ध भारत देशना नागरीकों पासे थी सलाह सुचन के मार्ग दर्शन पन मागी शक्ये अत्वा कोई पन व्यक्ति पूरावा रजू करवा मागतो हो है तो यहनी पासे थी पूरावा पन लई शक्ये चे आ तमाम प्रकार नी सत्ताओ जे पीसी ने लोकसभा और पार्लमेंटरी कमिटी हो एछे पन त्याँ डे टूडे में वेजिस ऊपर काम थाई चे जोजे रोजे रोट्रामेंटरी कमिटी काम करे और लोकों ने जनावा के यह कुका यहा भारत देशित मुद्धा उपर एटले के सरकारी पन विवारत बिल भुद्धित बिल होई यह कोई आर्थिक गडबडी कवभांड होई एना उपड़ जेपीसी तपास बैसे तो ये शू काम करे शे अने इनो आखरी रिपोर्ट शू आएवो ये गुप्त राखवा मा आवे शे जे आपड़ा देशनी जवस्ता हवे आपने जो हिए के अत्यार सुधी भारत देश मा केट जेपीसी बनी आपने आना पंछे ना आगल ना वीडियों मा अपने चेक करता रह शू अलग अलग समितियो अलग अलग तपास पंचो सरकार नी गतिवीधियो नवा नवा काईदा ओन्ना नीयम ओ लोगतांतरिक पद्धतियो लोगतांतरिक संस्थाओ भारत देश मां पर्लामेंटरी कमिटी बनी तो सौथी पहला जॉइन पर्लामेंटरी कमिटी बनी बोफोर स्तोफ मां कवभान थया बाबबते ओगनी सो सत्यासी मां सौथी पहली जॉइन पर्लामेंटरी कमिटी बनी हती त्यारबाद Security and Banking Transaction Scam Banking Transaction कवभाण 1902 मा BG Joint Parliamentary Committee बनी हती त्यारबाद 3G Top Market कवभाण 2001 मा थयू त्यारे Joint Parliamentary Committee बनी हती अन्य त्यारबाद 4th Safety Standard in Soft Drinks आएक बो महत्वन अन्य गंभीर विशे हतो जेते वकतनी सरकार वकते अन्य त्यारे विवाद एवो हतो के Soft Drink अन्य बेवरेजिस ठंडा पीना अन्य जे कईपन बेवरेज आवाशे एननी अंदर जन्तुनाशक दवानो भाग उमेर आईशे आवा विवाद नेले अन्य जोइन पार्लामेंटरी कमिटी नी रचना करवा मा आवेली हती वर्ष 2003 मा 2011 मा स्पेक्ट्रम कउभाण 2G जेन तरीक आपड़े ओलखिया हिया स्पेक्ट्रम कउभाण एडले एक टेलिफोन ना बेंड फालवानु कउभाण थायोतु एननलाईन जेपीसी नी रचना करवा मा आवेली हती यान त्यार बाद वर्ष 2013 मा वीवी आईपी चौपर स्कैम बाबते जेपीसी नू गठन करवा मा आवेली हना त्यार बाद विवादित जमीन अधिग्रहन बिल 2015 खेडूतों नी जमीन ए सरकार उद्योगों ने आपवा माटे लई लेशे येना बडला मा जमीन मालिकों ने शूँ आपशे शूँ नहीं आपे ते तमाम प्रकार नी बाबतों मा खुबज विवाद तेलो अने आ जमीन अधिग्रहन बिल ना विवाद ने समझवा माटे सुल्टावा माटे अने दुरोगामी असरों ने समझवा माटे 2015 मा जॉइंट पॉर्लमेंट्री कमीटी नी गठन करवा मावेलू ने त्यार बाद चल्ले nrc बिल जे खुबज विवाद बिल छे एनुँ बेहजार सोल मा जोइंट पार्लमेंटरी कमिटी नी रचना करवा मा आवेली आवे रिते सरकार नी कोई पन गतिवी धिमा आर्थिक गरबर एटले के कवभांड अत्वा अनीमित्ता जनाय आवे त्यारे अत्वा सरकार नुँ कोई बिल विवादित बिल होय और देश पसार करवाथी था इसे मलोकसभा ने राज्यसरभा ना सांसद सभ्यो एना मेंबर होई शे रूलिंग पार्टी ना मेंबर एना चेर्मेन होई शे अनने मुख सत्ताव अप्पा मावेली शे जेते विशे और जेते समय गाला पूर्ती मरिया दिता समीती होई तेनी तपास पूर्ण थाया बाद एनो रिपोर्ट संसद ने स्वाप पाना होई शे तो आहती जेपीसली विशे तमाम जानकारी हूँचू गोपाल इटालिया मारी चैनल साथे जोडायलारे जो हूँच अमने देशनी लोक तांत्रिक व्यवस्था आने काईदा कानून विशे आमज ज जानकारी आप तो रहुच जय बारत जयूचू